नमस्कार, स्वागत है आपका। हाजिर हूं मैं Rajkishor, राजनीति और आपके सवालों को लेकर। उत्तर प्रदेश सियासत के लिहाज से देश का वो सूबा जो तय करता है देश का प्रधानमंत्री कौन बनेगा और सियासी बिसात पर बाजी कौन मारेगा। लेकिन इसी उत्तर प्रदेश में देश की दूसरी सबसे बड़ी पार्टी कांग्रेस की जमीन अब बिल्कुल खिसक चुकी है। नब्बे के दशक में आखिरी बार बहुमत की फसल काटी थी, उसके बाद से कांग्रेस का न केवल रकबा घटता गया बल्कि अब तो जमीन ही बंजर होती चली गई है। कांग्रेस ने इसे लेकर प्रयोग भी खूब किए, लेकिन कामयाबी हाथ नहीं आई। उसने अपना आखिरी तुरुप का पत्ता भी चल दिया है। गांधी परिवार की प्रियंका के हाथ में यूपी की कमान है। अब मिशन 2022 उनके सामने है और उससे पहले तेरह विधानसभा सीटों पर उपचुनाव। प्रियंका उत्तर प्रदेश को लेकर खासी सक्रिय हैं, लेकिन कमजोर संगठन कांग्रेस के लिए खुद चुनौती है। लिहाजा तलाश की जा रही है यूपी के नए अध्यक्ष की, कौन बनेगा, इसे लेकर पार्टी में मंथन चल रहा है। पार्टी ने बड़े फेरबदल के संकेत दिए हैं। अब वो युवाओं पर भरोसा करना चाहती है। सूत्रों की माने तो नई कांग्रेस कार्यकारिणी न केवल छोटी होगी बल्कि युवाओं से भरपूर होगी। प्रियंका को भी पूरे उत्तर प्रदेश का जिम्मा दिया जा सकता है। इससे पहले उन्हें केवल पूर्वी उत्तर प्रदेश की जिम्मेदारी दी गई थी। दावा किया जा रहा है कि नई टीम में युवा और ऊर्जावान चेहरों को जगह दी जाएगी। चुनाव में शर्मनाक हार के बाद कांग्रेस ने अपनी जिला इकाई भी भंग कर दी थी। पार्टी पिछले तीन महीनों से संगठन के लिए काम कर रही है। हालांकि संगठन की अगुवाई कौन करेगा, इसका फैसला अभी होना बाकी है। कई अहम सवाल कांग्रेस की इस कवायद से उठ रहे हैं, उन पर चर्चा करें उससे पहले आपको बता देते हैं कौन-कौन से नाम चर्चा में हैं। तो उत्तर प्रदेश कांग्रेस की कमान किसके हाथ आएगी, कौन मिशन 2022 की उम्मीदों पर खरा उतरेगा, इसका फैसला तो होना है। लेकिन जैसा कि पार्टी पहले से संकेत दे चुकी है कि युवाओं को तरजीह देगी, ऐसे में कई नाम जो चर्चा में हैं उनका जिक्र करना जरूरी है। जिन तीन नामों की बात की जा रही है उसमें पहला नाम है कांग्रेस के वरिष्ठ नेता प्रमोद तिवारी का। प्रमोद तिवारी प्रतापगढ़ से ताल्लुक रखते हैं और नौ बार विधायक रह चुके हैं। इसके अलावा राज्यसभा सदस्य भी रहे हैं। दूसरा नाम इसमें अखिलेश प्रताप सिंह का है, जो पार्टी के आधिकारिक प्रवक्ताओं में से एक हैं। दो हज़ार बारह में देवरिया की रुद्रपुर विधानसभा से विधायक भी रह चुके हैं। इसके अलावा तीसरा नाम जो चर्चा में चल रहा है वो है विधायक अजय कुमार लल्लू का, जो फिलहाल कुशीनगर से विधायक हैं और पूर्वी उत्तर प्रदेश के प्रभारी। अजय कुमार फिलहाल विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष की भूमिका कांग्रेस की तरफ से निभा रहे हैं और प्रियंका गांधी के भी काफी खास माने जाते हैं।
तो कांग्रेस इन्हीं तीन नामों में से किसी को चुनेगी या किसी और को अपनी पसंद बनाएगी, ये साफ होना बाकी है। लेकिन इतना तो तय है कि कांग्रेस पूर्वी उत्तर प्रदेश को लेकर एक बार फिर दांव खेलने की तैयारी में है और इसकी वजह है तीन नेताओं का पूर्वी उत्तर प्रदेश से ताल्लुक रखना। प्रमोद तिवारी जहां पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं तो वहीं ब्राह्मण चेहरा भी हैं, जो कांग्रेस का कभी परंपरागत वोट बैंक रहा है। दूसरी बात, प्रमोद तिवारी नौ बार विधायक रह चुके हैं, यानी सदन से लेकर सड़क तक का उनके पास अच्छा खासा तजुर्बा है। तिवारी पर दांव खेलकर कांग्रेस जहां ब्राह्मणों को अपने पाले में कर सकती है, तो वहीं उनके तजुर्बे के जरिए संगठन के ढीले पेंच कसने की उसकी मंशा होगी। दूसरी तरफ अखिलेश प्रताप सिंह हैं, जो पार्टी के प्रवक्ता हैं और राजपूत चेहरा भी, लंबे अरसे से पार्टी के मीडिया के जरिए पक्ष रखते आए हैं। हालांकि एक बार ही यूपी के सदन तक पहुंचे हैं, लेकिन अपनी सधी हुई और आक्रामक शैली की वजह से कांग्रेस में अच्छी पैठ रखते हैं। वहीं अजय कुमार लल्लू दो बार से विधायक हैं और तमकुही राज से अपनी जीत दर्ज कराते आए हैं। अजय कुमार ने मुखर वक्ता के तौर पर अपनी पहचान भी बनाई है। साथ ही अपनी आक्रामक शैली की वजह से यूपी की सियासत में चर्चा बटोरते रहे हैं और प्रियंका गांधी से नजदीकी सब जानते ही हैं। खैर, अध्यक्ष जो भी बने, लेकिन ये सच है उसके लिए चुनौतियों का अंबार है, क्योंकि उत्तर प्रदेश में कांग्रेस का संगठन कागजों में तो दिखता है, लेकिन हकीकत की जमीन पर नहीं। कार्यकर्ता और नेता दोनों में उत्साह नहीं दिखाई पड़ता। यही वजह है कि तमाम कोशिशों के बावजूद कांग्रेस अपना खोया रसूख नहीं पा सकी है। यहां तक कि गठबंधन और प्रियंका जैसे फैक्टर भी उसकी मदद कर पाने में नाकाम रहे। अब समझिए 2017 से लेकर 2019 के चुनाव में किस तरह की मुश्किलें कांग्रेस ने झेली हैं। 2017 विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस और सपा ने गठबंधन किया। अखिलेश के सहारे नैया पार करना कांग्रेस की बड़ी भूल साबित हुई। जनता ने ना अखिलेश पर भरोसा किया, ना ही राहुल गांधी पर। कमजोर और संगठन में बिखराव कांग्रेस की दुर्दशा का कारण बना। 2019 लोकसभा चुनाव के लिए पार्टी ने चर्चित चेहरे प्रियंका को उतारा, पूर्वी उत्तर प्रदेश की कमान देकर करिश्मे को भुनाने की कोशिश की, लेकिन अपना गढ़ अमेठी भी कांग्रेस बचा पाने में नाकाम रही। पीएम के खिलाफ चौकीदार चोर का है नारा काफी भारी पड़ा। गठबंधन पर फैसले में देरी ने कार्यकर्ताओं के विश्वास को भी तोड़ा और इसी तरीके से टिकट बंटवारे का फार्मूला भी फ्लॉप हुआ। जाहिर है, जब नेताओं और कार्यकर्ताओं में उत्साह नहीं तो नतीजे भी मनमाफिक तो नहीं हो सकते। कांग्रेस का खराब प्रदर्शन कई सालों से जारी है। 2012 में उसके नतीजे थोड़ा बेहतर हुए थे, लेकिन 2017 में फिर कांग्रेस रसातल में पहुंच गई। 2017 में जहां कांग्रेस विधानसभा चुनाव में सात सीट जीत पाई तो वोट 6.25 परसेंट ही रहा, जबकि 2012 में कांग्रेस का प्रदर्शन पहले के मुकाबले ठीक हुआ तो उसे 28 सीटें मिल गई थी और वोट फीसद भी बढ़कर 11.65 पहुंच गया था। इसके पहले दो विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को 2007 में जहां 22 सीट मिली और वोट प्रतिशत 10 के नीचे, दहाई के नीचे 8.61 फीसदी था, तो 2002 में 25 सीट और वोट शेयर 8.96 फीसद ही रहा था।
मामले तो सियासी हैं, लेकिन सियासत के इस खेल को और बारीकी से समझाने के लिए आपको याद दिलाते हैं चुनावों की। यूपी में 12 सीटों पर चुनाव होने वाले हैं। लोकसभा चुनावों से पहले हुआ सपा और बसपा का गठबंधन टूट चुका है। अब दोनों ही पार्टियां अलग अलग चुनाव लड़ने का फैसला कर चुकी हैं। सपा और बसपा अकेले ही मैदान में उतरेंगी और आमने सामने होंगी। लेकिन जिन 12 सीटों की बात हो रही है उसमें बीजेपी के खाते में 9 सीटें दर्ज हैं और एक सीट सपा और एक सीट बसपा के खाते में है। जिन 12 सीटों पर उपचुनाव होना है उनमें कानपुर की गोविंद नगर, लखनऊ, कैंट, टुंडला, बाराबंकी की जैतपुर, मानिकपुर, बहराइच की बलहा, शामली की गंगोह, अलीगढ़ की इगलास, प्रतापगढ़, रामपुर, घोसी और अंबेडकर नगर की जलालपुर सीट्स हैं। बीएसपी ने इस बार अपने उम्मीदवार जो उतारे हैं, हमीरपुर से नौशाद अली हैं, रामपुर सदर से जुबैर मसूद खान हैं, इगलास से अभय कुमार हैं, बलहा से रमेश चंद्र हैं। कुल मिला के बसपा ने एक सीट छोड़कर सभी सीटों पर उम्मीदवार उतारे हैं। तो मुद्दा सिर्फ कांग्रेस की बात नहीं है, बात है उपचुनावों की। और इन उपचुनावों में एक चीज़ ध्यान रखनी पड़ेगी कि कभी भी भारतीय जनता पार्टी, जिसने प्रदर्शन लोकसभा और विधानसभा चुनाव में तो शानदार किया, लेकिन उसके बाद जब उपचुनाव की बात आई तो उसमें वो लगातार चुनाव हारती रही। तो कांग्रेस की जो कमजोर कांग्रेस का जो कमजोर संगठन है, जो उसकी बदतर हालत है, वो एक तथ्य है। तो दूसरा तथ्य ये भी है कि किस तरीके से होगा, तो इस तरीके से ये देखना पड़ेगा। लेकिन अभी बात करते हैं कांग्रेस की कि आखिर कौन दिग्गज खत्म कर पाएगा यूपी में कांग्रेस का सियासी वनवास। और सवाल दूसरा, सोनिया प्रियंका का भरोसेमंद या जनता के बीच लोकप्रियता होगा पैमाना, और राहुल गांधी पर्दे के पीछे से बनाएंगे रणनीति या प्रियंका का फैसला होगा अंतिम। तो ये सवाल है कांग्रेस को लेकर। लेकिन जैसे हम चर्चा कर रहे थे कांग्रेस के लिए ये सवाल है, तो भारतीय जनता पार्टी के लिए भी अपना इतिहास बदलने की एक चुनौती होगी कि इन तेरह विधानसभा के जो उपचुनाव होने हैं उनमें से वो कितनी सीटों पर अपने पास बचा कर रख पाती है, क्योंकि अतीत हमेशा उसके पक्ष में नहीं रहा है। तो इसी मुद्दे पर चर्चा के लिए हमारे साथ लखनऊ से जुड़ रहे हैं भाजपा के नेता डॉक्टर चंद्रमोहन और वरिष्ठ पत्रकार हेमंत तिवारी, और नोएडा स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं कांग्रेस नेता अखलाक खान, वहीं वाराणसी से हमारे साथ जुड़ रहे हैं बसपा नेता विष्णु दयाल, और प्रयागराज से हमारे साथ जुड़ रहे हैं सपा नेता मुश्ताक काजमी।
अखलाक साहब, पहला सवाल आपसे ही, चूंकि पूरी बात हम आज कांग्रेस की कर रहे हैं और आपको लग सकता है कि जब बात सिर्फ कांग्रेस की हो रही है तो भारतीय जनता पार्टी या बसपा या सपा के नेताओं की क्या आवश्यकता है। आवश्यकता इसलिए है क्योंकि लोकतंत्र में जो सबसे पुरानी पार्टी थी, जो सबसे 130 साल पुरानी पार्टी, जिससे कहा जाता था कि जिसका सूरज कभी डूबेगा नहीं और लगातार आप राज भी करते रहे, लेकिन वो उत्तर प्रदेश जो आपको सत्ता तक पहुंचाता रहा, दिल्ली तक पहुंचाता रहा, उस उत्तर प्रदेश में आज आप अपने अस्तित्व के लिए संघर्ष कर रहे हैं। आप अपना तुरुप का पत्ता पहले फेंक चुके हैं, अभी विधानसभा चुनाव में नहीं, लोकसभा चुनाव में आपने फेंका प्रियंका गांधी को, लेकिन कुछ हासिल नहीं हुआ। जो दो सीटें मिली थी पिछले चुनाव में, उसमें से भी अमेठी अपने भाई को भी चुनाव नहीं जितवा सकी। तो आखिर इन उपचुनावों से पहले भी अभी आपके संगठन को लेकर ही कुछ खाका क्लियर नहीं हो पा रहा है। तो क्या माना जाए कि कांग्रेस सिर्फ अब एक अतीत की पार्टी रह चुकी है और सिर्फ आप प्रचार करेंगे और आपके नेता बयान देते रहेंगे, इसके अलावा आप जमीन पर कहीं आपका अस्तित्व नहीं बचा है?
देखिए, <clears throat> मैं इस बात से बिल्कुल सहमत नहीं हूँ। ट्वेल्व पॉइंट फाइव करोड़ वोट किसी दूसरी पार्टी की नहीं है। साढ़े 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 देश की दूसरी नंबर की पार्टी है।
मैं उत्तर प्रदेश की बात कर रहा हूँ, उत्तर प्रदेश की बात कर रहा हूँ।
उत्तर प्रदेश में भी आप देखिए ग्राफ किस तरह से जो है कांग्रेस पार्टी हर मुद्दे पर श्रीमती प्रियंका गांधी जी वहाँ पर लोगों की एक आस बनकर खड़ी रही हैं, चाहे मुद्दा सोनभद्र का हो, जिस तरह से बीजेपी उनसे थर थर कांप रही है वो किसी से छुपा नहीं है।
जी।
उनको गेस्ट हाउस में, आप हंस रहे हैं, गेस्ट हाउस में उनको बंदी बना लिया गया, उनकी बिजली पानी काट ली गई। अगर कोई पार्टी का इतना बड़ा लीडर कि जिसको जनरल सेक्रेटरी पार्टी ने नियुक्त किया और वो मिलने जाते हैं नरसंहार होने के बाद, आज पूरी तरह से बीजेपी अपने मुंगेरी लाल के सपने दिखाकर जिस तरह से सत्ता में आई थी, इकोनॉमी और डेवलपमेंट की बात करके जिस तरह से सत्ता में आई थी, पूरी तरह से वो फेल हो गई है।
जी।
उसका मुद्दा इस तरह रहा है कि पिछले पाँच साल से उसने सिर्फ और सिर्फ बेवकूफ़ बनाया है। आप देखिए शिक्षा के मुद्दे पर किसी से छुपा नहीं है, सा, सारे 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 हॉस्पिटल्स का उत्तर प्रदेश में ही क्या।
अखलाक साहब, अखलाक साहब, आपके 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 सारे अखलाक साहब आपके सारे सवाल सही है, नहीं आप ही से बुलवा रहा हूं मैं, लेकिन चूंकि जो आप बोल रहे हैं तो उसमें हस्तक्षेप मुझे करना इसलिए मजबूरी मेरी है, क्योंकि आप जो भी सवाल उठा रहे हैं सारे सवाल अभी कुछ दिन पहले भी उठ रहे थे कि गुमराह कर रही है भारतीय जनता पार्टी, लोगों को मूर्ख बना रही है।
जी सर, जी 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 बिल्कुल, मैं मैं जवाब दूंगा साहब।
तो क्या कहना चाहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के नेता लोगों को मूर्ख बनाने में कामयाब हो रहे हैं या आप अपनी बात नहीं पहुंचा पा रहे हैं?
देखिए आज आप देखिए, आप आप इस बात पे बताइए, आज इकोनॉमी का कर, की क्या हालत कर दी गई है। पिछले पांच साल में देश की अर्थव्यवस्था आप देखिए, रिकॉर्ड उठा के देख लीजिए। मुद्रा योजना की बात करते हैं, दस परसेंट रोजगार मिले हैं, नाइन्टी परसेंट फेलियर हुआ है। ये मैं नहीं कह रहा, रिकॉर्ड्स कह रहे हैं। आप देख लीजिए हर मुद्दे पर सरकार फेल।
जी
शिक्षा की व्यवस्था की बात करते थे, कानून की व्यवस्था की बात करते थे, कानून के नाम पर जंगल राज किया गया है। इन्हीं के इन्हीं के पार्टी के नेता जो है रेप करते हैं और रेप पीड़िता को बचाए जाते हैं।
और उसके बाद उसके उस एक लॉरी आती है, किस तरह की सारे नाटक, और उसके बाद उस केस को भी सीबीआई को सौंपना पड़ता है, हर मुद्दे पर फेल है।
अखलाक साहब अखलाक साहब ये सब हालात ठीक है आपकी स, ये सारे हालात मान लीजिए सही हैं, मैं कह रहा हूँ सारे मान लीजिए सही, हर जगह मुद्दे पर वो फेल हैं, लेकिन जनता को समझा पाने में तो आप पूरी तरीके से नाकाम हो पा रहे हैं ना।
जी जी। अब देखिए आने वाले चुनाव में प्रियंका गांधी जी जिस तरह से हर मुद्दे पर खड़ी रही हैं, सोनभद्र हो, उन्नाव पीड़िता का रेप हो, निगमीकरण का मामला हो, जो फैक्ट्री रायबरेली का, जिसमें ये आपके इनके प्रदेश के मुखिया बीजेपी के अभद्र टिप्पणियां करते हैं गांधी परिवार के खिलाफ।
जी।
ये गांधी परिवार वो है जिसने देश के लिए कुर्बानियां दी हैं, चाहे वो इंदिरा गांधी जी हो, चाहे वो राजीव गांधी जी हो, जो देश के लिए शहीद हुए, ये वो परिवार है।
जी अखलाक जी, जी जी अखलाक जी,
इस परिवार के लोग जिस तरह से साफ सुथरी तरीके से फूट डालो, राजनीति नहीं करो, धर्म जात से ऊपर उठकर बात कर रहे हैं देश की जनता के लिए, बहुत जल्दी जनता जनार्दन होती है।
ठीक है,
जिस तरह से इन्होंने इस, इनको सत्ता में बिठाया था और ये काम नहीं कर रहे, देश की प्रदेश की ये हालत कर रखी है, वो आज जनता फिर इन्हें अर्श से फर्श पे ले आएगी। तो इसलिए वक्त रहते हुए अगर काम नहीं किया गया, मैं और आपके इस चैनल के माध्यम से भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता से पूछना चाहता हूं कि आप बताइए, सोन बुलंदशहर में इतनी बड़ी घटना हुई, जी मैंने जवाब दिया है साहब उसका, तो ये ये पूरी तरह से फेल हुई है।
चलिए ठीक है, वो मैं सवाल पूछ लूंगा, मैंने तो जो सवाल आपसे पूछे हैं पहले उनका जवाब आप दे देते हैं।
और आप जो है मूर्ख बनाना कम करें, मुंगेरी लाल के <laughs> सपने दिखा दिखाकर जैसे जनता को आज तख्त पे बैठे गए वैसे ही फर्श पे आ जाएंगे जी।
ठीक है अखलाक साहब, ठीक है अखलाक साहब, ठीक है, चलिए
और हम हम बहुत अच्छी तरीके से वापसी करेंगे इंशाअल्लाह।
चलिए ठीक है, आपके आशावाद को जो है मैं शुभकामनाएं दे सकता हूं, लेकिन कुल मिला के जो हमारे साथ डॉक्टर चंद्रमोहन जी, कुल मिला के एक बात तो स्पष्ट है कि अखलाक अहमद साहब ने कहा कि इस परिवार ने बहुत ज़्यादा कुर्बानियां दी हैं, तो अपनी सीटों की कुर्बानियां वो देने को तैयार हैं परिवार के नाम पे।
शुक्रिया साहब।
संगठन जो है वो भले ही कागज़ पे कमज़ोर दिखाई पड़ रहा हो, लेकिन आपकी जो पार्टी या जो आपकी सरकार जो वहाँ पर कर रही है, वो चाहे इकोनॉमी का प्रश्न हो, केंद्र सरकार के खाते में जाता है, लॉ एंड ऑर्डर और तमाम मुद्दों को लेकर उनको लगता है कि प्रियंका गांधी, भले ही राहुल गांधी कुछ ना कर पाए हों, लेकिन प्रियंका गांधी अब जब वहाँ उतर गई हैं तो उसके बाद आपके सामने बड़ी चुनौती और कड़ी चुनौती आने जा रही है, और इन तेरह उपचुनावों में ये दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। डॉक्टर साहब
देखिए Rajkishor जी, अब कांग्रेस के साथी हैं, बड़ा गजब है कि वो अपना पक्ष रख रहे हैं। ये अपने आप में बहुत बहुत प्रशंसा की बात है कि वो पक्ष रख रहे हैं। आप मैं पूछना चाहता हूँ कि प्रियंका वाड्रा जी की बात हो रही है, अभी जो उपचुनाव हैं बारह जगह, उन आप बीच में मत बोलिए, बीच में मत बोलिए, सुन लीजिए।
मैंने आपसे पूछा पहले, आप मुझे जवाब दीजिए जी।
बारह जगह उपचुनाव हैं, बारह जगह प्रियंका जी, प्रियंका वाड्रा जी होके आ गई हैं क्या?
तेरह तेरह जगह जी।
उनको उन, नहीं नहीं, अरे भैया अब अब सुन लीजिए, अब अब बोल चुके, बहुत बोल लिए, जिन बातों का कोई मतलब नहीं है वो सब बोल लिए।
नहीं, सत्य बात रखिए ना जी, तथ्यों पे बात करिए।
जनमत का अपमान नहीं करते हैं, जनमत जन जनमत का अपमान ज, अरे तथ्य आप बताओगे क्या?
बिल्कुल, तो पूरी पूरे प्रदेश में दौरा कर रही हैं, आपको पता नहीं है रायबरेली में जब वो जाती हैं किस तरह से भारतीय जनता पार्टी के आपके
अरे तथ्य
एक सेकंड, एक
मुखिया उन पर कमेंट करते हैं, आप देखिए वो दौरा कर रही हैं, ये किसी
नहीं, मुझे मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता। आपका
चलिए एक एक करके बात करें।
से छुपा थोड़ी है।
आपका प्रदेश, आपका प्रदेश, Rajkishor Rajkishor जी
अरे थोड़ा सुन ले भाई।
एक एक करके बोले, एक एक करके बोले, एक एक करके बोले।
कहाँ से क्या आप चर्चा करें? ये चर्चा नहीं करना चाह रहे हैं, इनसे क्या चर्चा करें?
नहीं, चर्चा करना चाह रहे हैं बिल्कुल।
ठीक है अखलाक साहब, अखलाक साहब एक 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 मिनट पहले आपको पूरा
Rajkishor जी,
चलिए
आपको पूरा मौका
इन्होंने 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 फिर भाई
ठीक है, आप बोलिए, फिर मैं मैं जवाब देता हूं आपकी बात का।
इन इनका भाषण इनका भाषण करवा दीजिए, मुझे जवाब मत दीजिए, जनता के बीच में जाइए। गंगोह से लेकर इंगलास
भाषण से काम नहीं चलेगा, भाषण से ही तो आप आए
देखिए हम एक सेकंड
होके आइए और
हैं, ये भाषण
एक सेकंड
जलालपुर रामपुर होके आइए, रामपुर
नहीं है। आप इस तरह की टिप्पणी ना करें, आप तथ्यों
एक सेकंड एक सेकंड
जाइए।
पे बात करें।
एक सेकंड
अरे भाई आपको आपको
प्रदेश के क्या हाल है, इंस्पेक्टर सुबोध को लिंच कर दिया
एक सेकंड एक
आपको क्या,
जाता है और वहां पे उग्र भीड़
सेकंड
ओहो, मैं भाई मैं मैं गांव,
और ढोल नगाड़ों से उनका स्वागत करती है। इस पे मुझे शर्म आती है।
अखलाक साहब
Rajkishor जी मैं गांव का आदमी हूं, अनपढ़ आदमी हूं, मैं गांव का अनपढ़
मेरे देश का शहीद इंस्पेक्टर शहीद होता है,
एक सेकंड
आदमी हूं, किसान आदमी हूं, मैं
आपको आती है या नहीं आती है, मुझे
अखलाक
तथ्यों की बात कहां कर
इसका जवाब दीजिए।
एक
सकता हूं?
मूर्ख बनाना
सेकंड एक सेकंड
तथ्य तथ्य तो
छोड़िए।
एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड अखलाक साहब अखलाक साहब अखलाक साहब
देखिए जिस तरह से जनता के बीच में आप इस तरह के मुद्दों को भटकाने की बात करते, आप अर्थव्यवस्था पे बात करिए, मैं बहुत welcome करूंगा।
क्या बात करूं
अखलाक साहब अखलाक साहब अखलाक साहब, अब मैं बोल रहा हूं, एक मिनट एक मिनट एक मिनट।
आप कुछ करिए तो सही प्रदेश का, प्रदेश ने आपको बिठाया है। जी
अब देखिए देखिए पहली बात तो यह है कि चर्चा में शुरुआत मैंने आपसे अगर की है, आप बोल चुके हैं, ऐसा तो है नहीं कि ये पहला चरण है, अभी फिर घूम के आया जाएगा।
जी सर,
तो जब कोई वक्ता बोल रहा है तो कृपया बोलने दिया जाए, फिर जो आपको अपना पॉइंट रखना है बिल्कुल रखिए, लेकिन उसके बाद रखिए। डॉक्टर चंद्रमोहन जी आप बोलिए, निश्चित तौर पे अखलाक अहमद साहब के भी कुछ सवाल हैं, उनसे भी हमारे कुछ सवाल हैं, वो हम लेंगे, लेकिन ठीक है, लेकिन अब एक बार आप थोड़ा सा अगर
उन उनको उनको जवाब दीजिए तो बहुत अच्छा लगेगा मुझे।
नहीं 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 देखिए
थोड़ा धैर्य धारण करें, उसके बाद बोलते हैं।
मैं धैर्य रख।
जी
ठीक है।
देखिए मैं तो यही कहूंगा, आज हम हमारी पार्टी और हमारी सरकार जनता के बीच में, जनता के साथ में। आज भी मुख्यमंत्री जी मथुरा से लौटे हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री माननीय योगी आदित्यनाथ जी पहले मुख्यमंत्री हैं जो पूरे प्रदेश भर में जाते हैं। आज मैं पूछना चाहता हूं कांग्रेस से, कांग्रेस के लोग बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं कि गंगोह में उपचुनाव है, इंगलास में उपचुनाव है, रामपुर में उपचुनाव है, जलालपुर में उपचुनाव है, हमीरपुर में उपचुनाव है, कांग्रेस कहाँ गई है? कहाँ प्रियंका वाड्रा जी? इनको कोई मतलब है क्या? आज देश का माहौल, देश की दुनिया, देश की जनता, प्रदेश की जनता 370 पर खम ठोक के खड़ी हुई है। कांग्रेस के पास बोलने को क्या है? ना नेता है ना नियत है।
370,
इनके बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे जब चुनाव में हम
अखलाक साहब एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड,
देखिए गोलमोल बातें ना करें, सही तथ्यों पे बात करें, मुझे बहुत मजा आएगा।
बेत बोलिए मत बोलिए बोलिए बोलिए।
अगर आप 370 की बात करें मैं जवाब दूंगा उसका।
अरे भाई भाई साहब, भाई साहब मैं मैं आपकी क्लास में, अरे भाई अखलाक जी मैं आपकी क्लास में नहीं आया हूं जो आप बीच में कूद पड़ते हो।
आप बोलिए डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब बोलिए।
मैं Rajkishor जी से चर्चा करने आया हूं, आपसे चर्चा करने नहीं आया हूं। मैं Rajkishor जी के सवालों का जवाब
नहीं, आपको जवाब देना पड़ेगा साहब।
अखलाक जी एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड,
देने आया हूं। आप आप कैसी बातें कर रहे हो आप? अरे आप फिजूल की बातें कर रहे हो आप, मुझे नहीं करनी आपसे बात।
कैसी बातें कर रहा हूं, किस तरह की बातें कर... आ, जो लोग सत्ता में बैठे हैं अगर उनसे क्वेश्चन किया जाए वो जवाब नहीं देंगे क्या?
अरे भाई, अरे आप फिजूल की बातें कर रहे हो, आप फिजूल की बातें कर रहे हो।
देखिए एक
जवाबदेही किसकी होगी, मेरी या
अरे
मिनट एक मिनट एक मिनट
आपकी?
क्या बातें कर रहे हो? क्या है कि अरे आप पर क्वेश्चन है क्या?
एक मिनट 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 एक मिनट, मेरी बात सुनिए।
आप अपना क्वेश्चन, आपने क्वेश्चन ले लीजिए, अपने क्वेश्चनों की बात कर लीजिए, क्या आप क्वेश्चन करेंगे?
देखिए मुझे लगता है कि इस तरीके से चर्चा आगे बढ़ाना मुश्किल हो जाएगा,
आप पार्टी ने आज कांग्रेस ने, देखिए
पहुंच जाएंगे हमारे दुकान पे छोटा भाई होगा।
है ना।
राज
जी जी डॉक्टर साहब बोलिए, आप जल्दी बोलिए।
राजकुमार जी, मैं Rajkishor जी मैं कहूँगा तथ्यों पे बात करें, गोलमोल घुमा के बात
Rajkishor जी, ये कांग्रेस वो कांग्रेस है जिसने चुनाव के चुनाव के दौरान बड़ी बड़ी बातें की, चुनाव का परिणाम आने के बाद में अगर कोई काम किया तो अपने प्रवक्ताओं को रोक दिया।
अखलाक साहब मैं कर रहा हूँ एक मिनट।
आज कांग्रेस का कोई प्रवक्ता चैनल पर चर्चा करने को तैयार नहीं है, और जो लोग चर्चा में आ रहे हैं वो चर्चा के कैसी चर्चा कर रहे हैं? वो अपने गिरेबान में झांक के देखो आप कहां खड़े हुए हो। आपके नेता जिनको आप नेता कह रहे हो, मैंने कहा है ना आपसे, गंगोह से लेकर गंगोह से लेकर हमीरपुर तक कहां जा रहे हो?
गिरेबान में झांकने की जरूरत आपको है, मुझे नहीं। देश आपसे सवाल पूछ रहा है और सवाल पूछने का अधिकार मुझे मेरा कॉन्स्टिट्यूशन देता है साहब।
अरे ये ये सनसनीखेज सनसनीखेज करना बंद कर दो।
बंद नहीं, बंद आप कर दीजिए, अपनी हरकतों से बाज आ जाइए।
सनसनीखेज से देश नहीं चलना, देश चलना इरादों से, देश चलना मजबूती से, देश चल रहा है, देश चल रहा है इरादों से।
जिस तरह से देश के हालात पैदा कर दिए हैं, कभी आप घर वापसी का मसला लाते हैं, धर्म और जाति के नाम पर आपने देश को कहां पहुंचा दिया।
देश आज आज आप देश का मानस आपको नहीं पता है। अरे भाई आप बोलते रहिए, ये ये बकवास अब देश की जनता नहीं सुनना चाहती।
आज किसान के हालात किसी से छुपे नहीं है। ये आप अपनी मर्यादाओं में रह के बात करिए, भाषा पे संयम रखिए।
जो बकवास आप कर रहे हो देश की जनता नहीं सुनना चाहती।
यही तो आप है, यही अगर आपसे सवाल पूछा जाएगा तो आप उनको गोलमोल तरीके से घुमा देंगे।
धर, धर्म और जाति की बातें, धर्म और जाति की बातें कोई नहीं।
ये चलेगा नहीं, अब जनता माफ नहीं करेगी।
अरे धर्म और जाति की राजनीति, कटमुल्लापन की राजनीति, देश विरोधी राजनीति, वोट बैंक की राजनीति अब खत्म हो गई है।
जो जनता जनता ऊपर बिठाती है वो फर्श पे भी ले आएगी, खत्म नहीं होगी।
अच्छा चलिए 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 डॉक्टर चंद्रमोहन जी और डॉक्टर चंद्रमोहन जी, डॉक्टर चंद्रमोहन जी,
ये रटे अर्थ फर्श खत्म हो गया, फर्श में बांध के आपको आपको विसर्जित कर दिया जनता ने।
जी जी डॉक्टर चंद्रमोहन जी, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड डॉक्टर चंद्रमोहन जी, चलिए कुल मिला के आप डॉक्टर अखलाक खान साहब बहुत कुछ इनके पास बोलने का है, मैं दूसरे वक्ताओं के पास और आऊंगा, लेकिन चलिए आप लगातार दूसरे को नहीं बोलने दे रहे, मैं पहले आपसे फिर से एक बार सवाल पूछ लेता हूं।
ऐसे जनता विसर्जित
मुझे आप बताइए, आप लगातार जो बात सवाल उठाया गया, सिर्फ तथ्यों पे बात कर लेते हैं। मैंने जो विषय रखा है, विषय रखा है कि कांग्रेस कहाँ थी कहाँ पहुंच गई।
विशेष
आप एक सेकंड एक सेकंड, उस विषय पर तो आप भी जवाब नहीं दे रहे हैं, आप उल्टा जवाब मांग रहे हैं। सत्ता पक्ष से आप जवाब मांगे, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, सवाल आप पूछें, मुझे कोई समस्या, लेकिन जो सवाल आपसे, जो सवाल आपके ऊपर उठाया गया है कि कितनी जगहों पर आपके नेता चले गए इन उपचुनावों पर, और योगी आदित्यनाथ के सामने आपका कौन सा नेता वहां पर खड़ा हो रहा है, यह भी आप जरा बता दीजिए मुझको।
बिल्कुल पूछा जाएगा जी। देखिए, ये पार्टी का मूल नेतृत्व तय करेगा। हमारे यहाँ सबको अधिकार है अपनी बात रखने का, एक सिस्टम है। ये नहीं कि यहाँ पे हिटलर शाही की का सिस्टम चलेगा कि एक ही आदमी, दो ही आदमी की सरकार, मोदी और शाह और, और, और योगी जी, आप पूरी तरह से फेल फेल हो गई है इनकी सरकार।
अरे प्रवक्ताओं को तो रोक लगा दी बोलने पर, आप क्या है आप पर? अरे Rajkishor जी इनसे पूछो कि कांग्रेस के अधिकृत प्रवक्ता टीवी चैनलों की चर्चा पर क्यों नहीं है ये इनसे पूछ लीजिए आप Rajkishor जी।
और मैंने मैंने मुद्दे से नहीं भटकाया, इन्होंने बात की तीन सौ सत्तर की, तो मैंने जवाब दिया कि जिस तरह से आपातकाल एक महीने
Rajkishor जी इनसे पूछो कि चैनल की चर, अरे भाई
चलिए
से घोषित हो गई है
मैं आपसे पूछ रहा हूं ना,
ठीक है, चलिए चलिए कुल मिला के,
कश्मीर में, उसका जवाब कौन देगा?
मैं आपसे पूछ रहा
वहां पे
कुल मिला के मैंने
हूं, मैं आपसे
इंटरनेट और
आपसे सवाल,
पूछ रहा हूं कि
लोगों की
चलिए चलिए देखिए देखिए
टीवी की
की
मुझे लगता है कि
टीवी की चर्चा
जो हालात
देखिए बहुत बचकानी
से क्यों भाग गए हो आप?
पैदा कर दिए गए हैं आपने, उसका जवाब कौन देगा साहब?
अखलाक साहब एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, देखिए मेरी बात सुनिए। पहली पहली बात तो अब मैं स,
अरे हालात देश में जाओ, जनता के बीच में जाओ, ये सब बंद करो।
मैं ठीक है, मैं एक चीज बहुत साफ साफ कह देना चाहता हूं। अब कृपया जब कोई वक्ता बोल रहा हो तो बीच में उसको इस तरीके से ना टोका जाए, जब तक बहुत ज़्यादा जरूरी ना हो तो आप मुझसे सवाल पूछ लीजिए, क्योंकि इसके बाद इस तरीके से चर्चा आगे बढ़ नहीं पाती है।
ठीक है,
पहली बात, लगातार उसी जगह पर रुके पड़े हुए हैं। मैं डॉक्टर साहब आता हूं आपके पास, क्योंकि हमारे साथ और भी नेता जुड़े हुए हैं, बसपा नेता विष्णु दयाल जी जुड़े हुए हैं। तो विष्णु दयाल जी, कुल मिला के मुझे एक चीज़ बताइए आप कि किस तरीके से कांग्रेस के संगठन की तो हम बात कर रहे हैं, लेकिन इस समय आप और सपा भी अलग अलग हो चुके हैं, तो इस समय आपने भारतीय जनता पार्टी को वॉक ओवर नहीं दे दिया?
जी।
अभी इतने प्रचंड बहुमत से तो वो जीत के आए हैं, अभी ऐसा क्या बदल गया है कि जो वहां पर कुछ बदल जाने वाला है?
Rajkishor जी, Rajkishor भाई साहब, एक बात एक बात हम कहें, जरा सा हमारी बात सुनिए।
हम्म।
डिबेट में जब भी आप बुलाइए तो ऐसे लोगों को बुलाइए जो शालीनता से अपनी बात को रख सके।
चलिए ठीक है, वो मैं जी जी आप
झगड़ा करे, आपस में लड़े, ऐसे लोगों को न बुलाएं, क्योंकि फालतू समय लॉस होता है, कहीं ना कहीं हर आदमी व्यस्त रहता है, ठीक है।
चलिए ठीक है, आप अपनी बात रखें। जी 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 बिल्कुल, आप अपनी बात रखें। जी।
अब कहने का मतलब यह है कि यूपी में, उत्तर प्रदेश में जो चुनाव है, ये बहुजन समाज पार्टी अपने दम पे लड़ने जा रही तेरह सीट पे, और इसका पूरा खाका माननीय बहन जी तैयार कर ली।
हम्म। जी।
और बहुजन समाज पार्टी चुनाव कार्यकर्ता लड़ते हैं और हमारे यहाँ कार्यकर्ता हैं, कार्यकर्ता मेहनत करते हैं, कार्यकर्ता चुनाव लड़ते हैं और कार्यकर्ता के बल पे हम सरकार बनाते हैं।
जी।
और उत्तर प्रदेश की सरकार जनता देखी है कि माननीय बहन जी किस तरह प्रदेश में सरकार चलाई है, न तो माफिया राज रहा है और न तो गुंडा राज रहा है और न तो बलात्कार हुआ है। आज तो बड़े शर्म की बात है कि एक अपाहिज को बनारस में गोली मारा गया। कहां है आपकी कानून व्यवस्था?
जी।
भाई साहब, इस बात को उठना चाहिए, कहना चाहिए लोगों को कि अपाहिज जो व्यक्ति चाय पान का दुकान खोल करके अपना नमक रोटी चला रहा है वो सुरक्षित नहीं है, तो इस देश में, इस प्रदेश में कौन सुरक्षित रहेगा? क्या पूंजीपति सुरक्षित है फिर?
जी।
आज तो एकदम खुलेआम गुंडा राज बढ़ गया है, माफियागिरी बढ़ गई है, बलात्कार बढ़ गया। तो जनता बेवकूफ नहीं, जनता सब देख रही है कि इस प्रदेश का सुरक्षा किसके नेतृत्व में सही होगा। माननीय बहन जी चुनाव में आ रही हैं और चुनाव होगा, अभी तो तेरह सीट की चुनाव है। और आप ही यही बात को पहले कहे हैं, आप अपनी बात को जरा सा गौर करिएगा Rajkishor जी, कि भारतीय जनता पार्टी जब चुनाव होता है तो जीत जाती है, लेकिन जब बाईपास चुनाव होता है, मतलब जो चुनाव छूटा हुआ जो चुनाव होता है, छोटा चुनाव होता है, तो उसमें हार जाती है, उपचुनाव होता है।
जी जी। उपचुनाव होता है। जी जी।
तो ऐसा क्या कारण है? ऐसा क्या कारण है आप बताइए ना, हमें हमसे मत पूछिए।
अच्छा।
इस कारण को आप बताइए और इस कारण को ढूंढने की जरूरत है।
जी चलिए ठीक है, इस
इस कारण को ढूंढने की जरूरत है कि जब चुनाव होता है तो आप एक आपका प्रत्याशी लाखों लाख वोट से जीत जाता है, और जब उपचुनाव होता है तो आपका प्रत्याशी कहीं जमीन पे नहीं रहता है।
हम्म। चलिए ठीक है, ठीक ठीक है, ठीक है। तो विष्णु दयाल जी, जो आपने कारण कहा है, जो आपने कारण कहा है, वो कारण जरा हम ढूंढ के आते हैं।
जी धन्यवाद।
एक ब्रेक के लिए जा रहे हैं, इस ब्रेक के दौरान हम ढूंढ के आते हैं, इसके बाद फिर इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और तुरंत फिर आपसे आ रहे हैं, कहीं मत जाइएगा।
एक बार आप सबका फिर से स्वागत है राजनीति में। हमारे साथ सपा नेता मुश्ताक काजमी साहब भी जुड़े हुए हैं। काजमी साहब, चलिए वो कारण तो ढूंढते रहेंगे, लेकिन उपचुनाव में अगर छोटी जंग हार कर जो बड़ा समर है अगर वो भारतीय जनता पार्टी जीत जाती है तो उससे उनकी सेहत पे क्या फ़र्क पड़ता है? लेकिन चलिए अभी इन तेरह बारह सीटों के जो चुनाव होने हैं, इन उपचुनावों में आपकी भी तो कहीं कोई यूनिटी, कोई तैयारी ऐसी नहीं दिखाई पड़ रही है।
नहीं, हमारी तैयारी दिखाई नहीं पड़ रही है, लेकिन हमारी तैयारी बहुत ज़ोरों पर है।
हम्म। अच्छा।
और हमारी पार्टी के नेता राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी के उनके नेतृत्व में जिस तरह की शांति से अपनी पार्टी की तैयारियां कर रहे हैं, अभी हमारी पूरे प्रदेश की कमेटी भंग हो गई इसीलिए, और नए लोगों को उसमें देना है, करना है, ये पार्टी का अपना काम है, पार्टी तैयार करेगी, पार्टी के जो हो गए।
हम्म। जी।
अभी भारतीय जनता पार्टी के लोग बात कर रहे थे कि आप उसमें बाई इलेक्शन में जीत जाते हैं, हार जाते हैं और जनरल इलेक्शन में जीत जाते हैं, क्योंकि उन्होंने पूरा, अब इसको जनता ने भी समझ लिया है और पार्टी के नेताओं ने भी समझ लिया है कि जनरल चुनाव में हर तरह की बेईमानी से लेकर के धन बल तक एक एक पार्लियामेंट में 25-25 करोड़ रुपया खर्चा करने का काम भारतीय जनता पार्टी ने किया है।
जी। अच्छा।
और भारतीय जनता पार्टी ने तमाम लोगों को, कोई कोई प्रधान नहीं बचा, कोई जिला परिषद का मेंबर, वो चाहे जिस जात, जिस बिरादरी, जिस पार्टी कराओ, सबको लाखों लाख रुपया इन लोगों ने बांटा है।
जी।
इन लोगों का काम है पैसे के बल पर चुनाव जीतना, लेकिन अब जनता ने समझ लिया है इसे, ये देश अजब है।
अच्छा।
इस देश में जब कभी भी गरीब सड़कों पर अंगड़ाई लेता है तो देखिए सतहत्तर में इंदिरा गांधी का खाता नहीं खुला और सेवेंटी नाइन में डेढ़ अठारह सत्रह महीने के बाद जो है देखिए सब कुछ हो गया।
हम्म हम्म। चलिए। जी।
कांग्रेस का जो सवाल है, कांग्रेस के सवाल पर मजबूरी है कि कांग्रेस में नेता तो बहुत हैं और पुरानी पार्टी है, नेता बहुत हैं, लेकिन नेता होने के बावजूद इस पार्टी में कार्यकर्ता नहीं है।
ठीक है काजमी। हम्म। हम्म। हम्म।
कार्यकर्ता सब यहाँ हाई फाई हैं और हाई फाई से काम नहीं चलता। हमारे यहाँ के पार्टी के कार्यकर्ता जहाँ कहीं भी होते हैं वहीं संघर्ष शुरू करते हैं और संघर्ष अगला करके शुरू करेंगे।
जी।
कुछ हमारे नेता इतने अच्छे और इतनी अच्छी सोच के थे, उसका लोगों ने नाजायज़ फ़ायदा उठाया, वो चाहे कांग्रेस हो और चाहे कांग्रेस तो फ़ायदा नहीं उठा पाई, लेकिन नुकसान हमारा ज़रूर हो गया।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
बहुजन ने भी हमारा फ़ायदा उठाया।
जी।
बहरहाल इसका रिजल्ट तो देखेंगे, लेकिन बाई इलेक्शन में सबसे बड़ी ताकत बनकर के समाजवादी पार्टी उभरेगी, ये आप देख लीजिए।
चलिए। चलिए ठीक है। अब हेमंत जी, आखिरी में मैं आपके पास आखिरकार पहुंचने में सफल हो गया तो मुझे भी थोड़ी राहत की सांस मिली है, क्योंकि मुझे लग नहीं रहा था कि लग रहा था किसी अवरोध में फंस गया हूं। तो मैं तो कोशिश कर रहा था ये जानने की कि आखिर जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी का जो अश्वमेध का घोड़ा छूटा था वो कहीं रुकता हुआ दिखाई नहीं पड़ रहा है।
मैं सवाल कर रहा था कि सबसे पुरानी पार्टी के पास आखिरकार विकल्प क्या है। सवाल ये कर रहा था कि अब आखिर उपचुनाव में किस तरीके से जिस धन बल की बात कर रहे हैं, जिस बाहुबल की बात कर रहे हैं, जिन तमाम रिगिंग की बात कर रहे हैं, उसके लिए तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी था कि विपक्ष एकजुट होता। तो खैर एकजुट विपक्ष का भी क्या हुआ वो भी हम देख चुके हैं। ऐसे बिखरा हुआ विपक्ष और ऐसे में कांग्रेस या किसी भी दल का जिससे भी हम बात कर रहे हैं वो ए, सरकार पर सवाल उठाना शुरू कर देता है, अपनी बातें नहीं करना चाहता है। तो ऐसे में कोई समस्या तो आपको लगता है कि नजर आ रही है भारतीय जनता पार्टी के सामने, कोई चुनौती कम से कम विपक्ष की तरफ से दिख तो नहीं रही है?
Rajkishor जी, आपके साथ चर्चा करने में मुझे पता नहीं कि थोड़ा अच्छा लगता है, इसलिए आप थोड़ी सेहत ठीक नहीं थी, उसके बावजूद जब हुआ कि Rajkishor जी का शो है तो मैंने कहा ज़रूर आऊँगा।
शुक्रिया जी।
एक आध हफ्ते से वायरल था, लेकिन अभी अब अभी इतनी देर जो बातें सुना तो उससे मेरा सर दर्द बहुत बढ़ गया, ईमानदारी को बात बता रहा हूँ। और ये मजबूरी भी है आपकी, हमारी मजबूरी है, अब हमको आपको शो करना है तो किसी न किसी को रखना होगा। लेकिन हमको लगता है कि मीडिया ने हमेशा तमाम सारी पॉलिटिकल पार्टीज को बराबर से देखा है, तो मीडिया पर मेहरबानी करके जो भी गैर भाजपा दल हैं उनको एक बार हिम्मत करके अपने प्रवक्ताओं को भेजना चाहिए, क्योंकि जब ऑफिशियल वर्जन, ऑफिशियल स्टैंड आता है तो फिर बात करने का, तर्क रखने का मज़ा आता है।
जी।
फिर भी चलिए, मेरी सलाहियत ये है कि झगड़ा नहीं होना चाहिए, आराम सुनना चाहिए।
जी।
आपके सारे सवालों का छोटा छोटा जवाब दे देता हूँ Rajkishor.
जी।
कांग्रेस की बात है, कांग्रेस की एक मजबूरी है पिछले कई वर्षों से उत्तर प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में कि उसको पता है कि उसकी ज़मीन गीली है, ज़मीन में फिसलन है, लेकिन वो उस पर देख नहीं पाती है, ज़मीन देख नहीं पाती है, इसलिए ज़मीन दरक रही है।
जी।
ज़मीन आज से नहीं दरक रही, लंबे वक्त से दरक रही है। इसका मुकम्मल इलाज क्या हो, इस पर कोई दीर्घकालिक योजना नहीं बनी। और जब मैं, आपको याद होगा, लगातार चुनाव में, चुनाव के पहले यह बात कहता था कि कांग्रेस का ऑर्गेनाइजेशनल सेटअप लगातार टूट रहा है।
जी।
साठ परसेंट ऐसी डिस्ट्रिक्ट यूनिट्स हैं और सिटी यूनिट्स हैं जिसका प्रॉपर प्रबंधन नहीं है संगठन का। कई जगह जिलाध्यक्ष नहीं है। आप ब्लॉक और तहसील अध्यक्ष तो भूल जाइए, जो संगठन के बहुत बड़े पार्ट हुआ करते थे कांग्रेस में, जो उसके टूल हुआ करते थे, जो ज़मीन पर उसको वर्कर देते थे, जो बूथ पे उसको मैनेजमेंट करने वाले अपने वर्कर्स देते थे, वो नहीं है।
जी। जी।
तो ना आपका झंडा डंडा उठाने वाला कोई आदमी है तो आप कितना भाषण कर लो दिल्ली लखनऊ में, वो ज़मीन पर उसका असर नहीं आ सकता। इस बात को लगता है सबसे बड़ी, इसको इस बात में सबसे बड़ी चूक राहुल गांधी ने की, क्योंकि आपको याद होगा राहुल गांधी जब सक्रिय राजनीति में आए तो सबसे पहला संगठनात्मक जिम्मा उन्हें यूथ का मिला, उसके बाद उत्तर प्रदेश उन्होंने देखना शुरू किया।
हम्म।
और आज से करीब ग्यारह वर्ष पहले यही प्रश्न मैंने राहुल गांधी से किया था, उनका नहीं मैं यूपी में टिकूंगा, चलिए कोई बात नहीं।
जी। हम्म।
तो आप जमीन नहीं देखोगे तो निश्चित रूप से फिसलोगे, लगातार फिसल रही कांग्रेस।
जी।
और पूंजी क्या है, कुल छह विधायक।
हम्म।
कांग्रेस जैसी पार्टी जिसका इतना बड़ा अतीत रहा हो, उसके कुल छह विधायक हैं।
हम्म।
उसका एक एमएलसी है, उसका एक एमपी है उस यूपी में, जो यूपी तय करता है, एक एक कांग्रेसी को पता है, एक एक राजनेता को पता है कि यूपी ही तय करता है दिल्ली में क्या हो।
जी। जी जी हेमंत जी।
तो जब यूपी में आपकी हैसियत है, दिल्ली में अपनी हैसियत का आकलन आप कर सकते हैं। एक बात। दूसरी बात, निर्णय लेने में लगातार विलंब। जैसे आपने अभी प्रदेश अध्यक्ष वाली बात बताई, आपने तीन नाम लिए, तीन नाम में मुझे जो लगता है कि अजय कुमार लल्लू को शायद सीएलपी लीडर से शिफ्ट करके ये बना देंगे प्रदेश अध्यक्ष, क्योंकि अगर प्रमोद तिवारी को प्रदेश अध्यक्ष बनाना होता तो पिछले पंद्रह वर्षों में पच्चीस बार जब जब अध्यक्ष बदलने की बात हुई प्रमोद तिवारी का नाम आया।
जी। जी। नाम चला है।
लेकिन कांग्रेस के शीर्ष परिवार के एक कांग्रेस के एक शीर्ष परिवार के एक शीर्ष नेता चूंकि प्रमोद तिवारी को नापसंद करते हैं, इसलिए मुझे अब भी इस बात का आशंका है कि प्रमोद तिवारी को अवसर मिलेगा, वरना एक कॉम्बिनेशन, जाति कॉम्बिनेशन बेहतर बन जाता। प्रमोद तिवारी अध्यक्ष, अजय सिंह लल्लू ऑलरेडी वो कांग्रेस विधानमंडल दल के नेता हैं, जैसे भी है।
हम्म। जी।
लेकिन दुर्भाग्य यही है कि जो सवाल डॉक्टर चंद्रमोहन ने पूछा जिस पर अखलाक साहब नाराज हो गए, आप सोनभद्र चले जाओ, आप उन्नाव रेप पीड़िता के साथ चले जाओ, ठीक है सर, आपकी सक्रियता को सलाम जनता करती है, लेकिन आपको तो बलहा जाना चाहिए, आपको तो इगलास जाना चाहिए, आपको जलालपुर और आपको रामपुर जाना चाहिए, जहां जंग सामने है।
हम्म। जी।
तो इसका मतलब ओवरकर आप पास है नहीं, ये स्थापित सत्य है। चलिए ठीक है, वेस्टर्न यूपी में कुछ जगह आपका संगठनात्मक ढांचा ठीक है, आपके सपोर्टर ठीक है, तो एक कमजोरी, बुनियादी कमजोरी पे कांग्रेस का थ्रस्ट नहीं रहा है, जो उसकी असफलता का लगातार कारण है।
जी। बिल्कुल।
दूसरी बात, आपने बाई बाई इलेक्शन पर एक खाली बात कहूंगा कि बाई इलेक्शन चाहे भले 2014 2017 में थम्पिंग मेजॉरिटी मिली हो भारतीय जनता पार्टी को, बम्पर ऐतिहासिक सीटें मिली हों, लेकिन 2019 के लोकसभा चुनाव की बड़ी कामयाबी के बाद भी चूंकि असेंबली सेगमेंट के इलेक्शंस हैं और अगर सपा बसपा का कॉम्बिनेशन यहां बना होता तो भारतीय जनता पार्टी को निश्चित रूप से बहुत बड़ी चुनौती मिली मिलती और शायद और शायद जैसा कि आपने कहा और देखा गया है निकट अतीत में कि बड़ा चुनाव जीतने के बाद जब बाई इलेक्शंस होते हैं तो आप पीछे हो जाते हैं, वह स्थिति आ सकती थी।
जी। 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 हम्म। जी। जी।
लेकिन मायावती का एकदम चुनाव परिणामों के बाद अलग हो जाना यह कई कई संकेत देता है।
जी। चलिए,
ये तय है, कहीं पता कर लीजिए दोनों कॉम्बिनेशन, जैसे जलालपुर में जलालपुर में सपा बसपा आज अगर लड़ साथ लड़के चुनाव एक साथ लड़ते तो भारतीय जनता पार्टी जो अभी भी कैंडिडेट वहां तलाश रही है, बिल्कुल मुश्किल हो जाती।
बिल्कुल, तो शायद चुनौती अलग होती। बिल्कुल हेमंत जी। जी ठीक है।
Rajkishor जी, एक और आखिरी बात बताऊंगा क्योंकि पता नहीं मेरा नंबर अगली बार आए कि ना आए, लोग उसमें झंझट करने लगे।
जी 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 जी। <laughs>
<laughs> एक बात एक बात इसलिए बता रहा हूं कि इन बाई इलेक्शंस की एक खूबी देखिए, योगी सरकार, भारतीय जनता पार्टी जब से इन सीटों के इस्तीफे हुए हैं लगातार वहां काम कर रहे हैं, ये वहां मत रहे हैं।
जल्दी से। जी। जी।
ये अगर वहां अट्ठावन परसेंट काम कर चुके हैं तो बाकी पार्टी तीन परसेंट वहां काम नहीं कर सके हैं।
बिल्कुल। जी।
तो ऐसे में आप समझ सकते हैं, मुझे नहीं लगता कि भारतीय जनता पार्टी को बाई इलेक्शंस में किसी भी सीट पर जलालपुर में हो सकता है, बाकी किसी भी सीट पर भाजपा को कोई चुनौती नहीं होने जा रही है, क्योंकि आपस में लड़ करके सब छिन्न भिन्न हो रहे हैं।
बहुत ज़्यादा। चलिए चलिए ठीक है, लौट के फिर मैं आ रहा हूँ अखलाक साहब आपके पास, इस जुस्तजू के साथ आ रहा हूँ और इस उम्मीद के साथ आ रहा हूँ कि आप बिल्कुल पॉइंटेड जवाब देंगे, क्योंकि देखिए समय हमारा पहले ही बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है। ये सवाल किसी भाजपा प्रवक्ता ने या बसपा या सपा के प्रवक्ता ने नहीं उठाया। आपकी पार्टी अभी अपना नेता नहीं चुन पा रही है, तैयारी क्या करेगी? उपचुनाव के लिए आप आरोप लगाते रहें, सवाल उठाते रहें, वो आप लगातार उठा रहे थे, विपक्ष का काम भी होता है और लोकतंत्र की खूबसूरती भी यही है, आप सवाल उठाते रहें।
जी जी जी, बहुत अच्छी बात,
लेकिन जो बात आपसे सवाल पूछा जा रहा है, तो जब आप पर सवाल उठ रहा है तो आप कहते हैं कि आपका शीर्ष नेतृत्व तय करेगा, और दूसरी तरफ आप कहते हैं कि हमारे यहाँ हिटलर शाही नहीं है। और एक बात अभी आपने हेमंत तिवारी जी ने कही कि चूंकि एक व्यक्ति एक व्यक्ति को पसंद नहीं करता है, जबकि वो नौ बार चुनाव जीत चुका है, एक बार राज्यसभा में भी जा चुका है, उसका जमीनी और संसदीय अनुभव सब कुछ बहुत अच्छा है, लेकिन उसके बाद भी पसंद नापसंद जो है आपकी जो राजनीतिक जरूरतें और जो वास्तविकता है उससे मतलब रूबरू नहीं होती हैं, वो उससे सूट नहीं करती, तो आप नहीं करते हैं, तो ऐसे कैसे आपकी पार्टी कुछ कर पाएगी?
बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल कर पाएगी। आप देखिए जिस तरह से प्रियंका जी हर मुद्दे पर, अभी प्रदेश में जो भी मुद्दा होता है सबसे आगे खड़ी हैं।
जी।
कोई भी मुद्दा उठा के देख लीजिए, निगमीकरण से लेकर हर मुद्दे पे वो खड़ी हैं। इनकी सरकार हर तरह से हर मुद्दे पे फेल है, चाहे वो कानून व्यवस्था के।
मैंने सवाल आपसे पूछा, सवाल आपसे पूछा।
जी जी, मैं बता रहा हूँ आपको सवाल।
जी। हम्म।
देखिए, पूरी तरह से ज़मीन पे उतरेंगे और मैं बड़ा सम्मान करता हूँ, बड़े अच्छे उनके जो है व्यूज़ हैं हेमंत तिवारी जी के, वरिष्ठ पत्रकार हैं।
हम्म।
तो जो बातें उन्होंने बताई हैं, मैं इत्तेफाक रखता हूँ कि आज हालात जो है थोड़े कमज़ोर हैं और जिस तरह से प्रियंका जी और और राहुल गांधी जी की क़यादत में, सोनिया जी की क़यादत में देश में पूरी तरीके से ज़मीनी स्तर पे बूथ कमेटियों से बात हो रही है, लोगों से बात हो रही है, मुस्तकिल मीटिंग कर रही है, तो हम अपना ज़मीनी जो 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 स्तर है उसको मजबूत करेंगे पूरी मजबूती के साथ, क्योंकि आज इतने मुद्दे हैं कि हर मुद्दे पे सरकार फेल है।
जी। ठीक है, चलिए, कुल मिला के कुल मिला के अखलाक साहब जो है
जब मैं बात करता हूं, देखिए आपने खुद कहा लोकतंत्र की खूबसूरती इसको कहा जाता है कि लोकतंत्र में तर्क और वितर्क रखें, उस पर भागे नहीं, इधर का जवाब उधर।
जी।
अब 370 की बात खुद प्रवक्ता ने की थी, मैंने नहीं की थी।
अब फिर अब 370 कौन लाया?
देखिए आप, आप रिकॉर्ड उठा दिए, मैं लाया, अब, अब उस पर किसी भी मुद्दे पे जवाब देने को तैयार नहीं है, इधर इधर भाग रहे हैं।
नहीं, अब कौन लाया? नहीं, अब कौन लाया? मैंने आपसे सवाल पूछा, सवाल अभी सवाल मैंने आपसे पूछा, सवाल मैंने आपसे पूछा अखलाक साहब, चलिए छोड़िए, मुझे लगता है कि मुझे ठीक है, चलिए मैं जवाब ले लेता हूं, चलिए ठीक है।
इतने मुद्दे हैं, आज आज किसानों के मुद्दे पर जवाब दे दीजिए। वो जवाब जवाबदेही तो उन्हीं की होगी कि किसानों के पास पैसा नहीं है, आत्महत्या कर रहे हैं किसान, और दर देख लीजिए उठा के, निजी देश की जो व्यवस्था है उसकी रुपया नीचे है, तो जवाब तो जवाबदेही आपकी बनेगी, उस पर जवाब दें।
जी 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 जी। कुल मिला के ठीक है, चलिए बिल्कुल।
और जनता जनार्दन है, वो जिस तरह से इनको लेकर आई सत्ता में, उसी तरह से इनको अच्छे काम करने चाहिए।
मुझे लगता है, मुझे मुझे लगता है, ठीक है ठीक है, मुझे लगता है कि सबसे बड़ी गलती जो है आज मुझसे विषय चयन में हो गई। मैं बेवजह ही कांग्रेस को इतनी तवज्जो दे रहा था, मुझे लग रहा था कि लोकतंत्र की सबसे पुरानी पार्टी है, 130 साल पुरानी पार्टी है, तो उस उत्तर प्रदेश में जहां पर उस जो रास्ता में जाती थी वहां पर उस पर चर्चा की जाए, उसका शायद आत्मंथन, क्योंकि लोकतंत्र के लिए कई बार जो चीजें जरूरी होती।
कहाँ भूत होती है?
सपा और बसपा के प्रवक्ता भी यहाँ आए हुए हैं, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता आए हुए हैं, एक वरिष्ठ पत्रकार और बैठे हुए हैं, लेकिन आप अपनी पार्टी छोड़कर बाकी सारी चीजों पर चर्चा को तैयार हैं।
जी।
चलिए कोई बात नहीं, ये आपका फैसला है, मुझे कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, चलिए ठीक है, मज, आप मजबूती से लड़ेंगे।
मैंने पार्टी की बात बताई, बिल्कुल मजबूती से हम लोग उसको ज़मीन पर लेकर उतरेंगे।
सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी के नेतृत्व में आप मजबूती से लड़ेंगे, ठीक
जी, पूरी तरह से। बिल्कुल।
Rajkishor जी, Rajkishor जी,
है,
सोनिया गांधी की क़यादत में
Rajkishor जी, Rajkishor जी, एक एक बात हम कहना,
ठीक है। अब डॉक्टर चंद जी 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 विष्णु जी जल्दी से आप अपनी बात कहिए जी, जल्दी से जी
एक बात हम कहना चाह रहे हैं। हाँ, हम ये कहना चाह रहे हैं कि अभी अभी भाजपा के प्रवक्ता ने कहा है कि आ, सारे दल के बड़े प्रवक्ता को आना चाहिए और अपनी बात को रखना चाहिए।
जी हम्म
अरे भाई साहब, एक छोटा सा हम कार्यकर्ता हैं, पहले हमसे तो बात कर लीजिए, उसके बाद प्रवक्ता से बात करिएगा।
चलिए,
आपके पास है क्या कहने के लिए?
हम्म
क्या कहने के लिए है आपके पास?
अरे विष्णु जी विष्णु जी, Rajkishor जी Rajkishor
चलिए
कुछ नहीं है।
जी
और आप जो है,
जी जी
Rajkishor जी मेरी बात सुन लें।
अरे हम तो
जी
ये विष्णु विष्णु जी के अगर ये विजुअल
हम लोग तो ऐसा इतिहास सुने हैं कि जिस जिसके समय में कभी सूर्य
Rajkishor भाई
जी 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 जी
अस्त्र नहीं होता था, सूर्य अस्त्र नहीं होता था और उसका आज नामो निशान नहीं है।
श्री श्री राज श्री Rajkishor जी,
चलिए
साल भर में एक बार वृक्ष भी अपने पत्ते छोड़ते हैं
अब मुझे विष्णु जी पे दया आ रही है।
चलिए
और इस पे इतना घमंड करना अच्छी बात
ठीक है, ठीक,
सुनिए
नहीं है। आज नहीं तो कल समय परिवर्तन लेता है।
Rajkishor जी,
और इसको अगर मान लीजिए आपके पास बहुमत है, आपके पास बल है, तो उसको थोड़ा सा
मैं आता हूं हेमंत जी,
अरे ज़रूरी बात है,
नए के चलिए, इतना घमंड में रहना अच्छी बात नहीं है।
ठीक है, ठीक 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 है, चलिए
हम ये कहना
व्यवस्था का प्रश्न है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक
चाहेंगे आपसे, हमारे मित्र हैं आप, हमारे साथी हैं आप, आप हमारे भाई हैं, कहीं कोई गैर नहीं है।
ठीक है, चलिए ठीक है। हाँ हेमंत जी आप जल्दी से कहिए, फिर मैं डॉक्टर चंद्रमोहन के पास जाऊंगा। जी
अरे
धन्यवाद।
जी
एक एक छोटी सी एक छोटी सी टिप्पणी बीच में नहीं करना चाहिए था, लेकिन बता दूं, ये जो डिबेट है, अगर बहन जी यानी मायावती इसको देखेंगी तो क्षमा कीजिए, हमारे मित्र जो विष्णु जी बैठे हैं, अभी तुरंत पार्टी से इनके बर्खास्तगी का ऑर्डर जारी हो जाएगा।
जी जी हम्म
ऐसा एक बार मेरे साथ हो चुका है। एक सज्जन हमारे साथ एक चैनल बैठे थे, वो कहीं से बहन जी ने देख लिया और उसके बाद वो घर
अरे यही बात तो हम
चलिए छोड़िए,
पहुंचे नहीं उनके, क्योंकि बसपा में सीधे सीधे मना है कि आप नेता के तौर पर नहीं बैठ सकते।
आपसे कहना चाह रहे हैं कि प्रवक्ता बाद में, पहले छोटा, हमें पार्टी ने नहीं भेजा है। हम अप, हम हम आपको
ठीक है, चलिए ठीक है, ठीक है,
सुनिए,
बता दें कि हम
चलिए ठीक है, देख
प्रवक्ता कोई है ही नहीं है।
छोटे से कार्यकर्ता हैं, लेकिन कार्यकर्ता आपके
लेते हैं, कोई बात नहीं,
मैं इनकी चिंता कर रहा हूं, मैंने मोहब्बत
नेता पे भारी है, इस बात को आप
चलिए
में बात कही।
मानिए।
चलिए ठीक है, ठीक है,
और बहन जी ने तो इतना काम किया है प्रदेश में कि जनता बहन जी के कामों को याद कर रही है।
ठीक है, चलिए, खैर वो उनका चलिए खैर वो उनकी पार्टी का मामला है
आज आज 18 साल की लड़की
अरे लेकिन
जी, ठीक है, एक मिनट एक मिनट, अब समय देखिए, समय थोड़ा कम है, कृपया मर्यादा बनाए रखें सभी लोग।
घर में से उठा ली जा रही है, क्राइम बढ़ गया है, देश में त्राय
ठीक है, ठीक है,
केवल मेरी कुछ क्वेश्चंस का सवाल का
त्राय मचा हुआ है, सड़क पे
ठीक
जवाब दे
गड्ढे
है, ठीक है, ठीक
दें तो मैं चंद्रमोहन जी से जाने से
ज्यादा हैं, सड़क है नहीं। आप किस बात की घमंड कर
ठीक है,
पहले आप थोड़े से मेरे
रहे हैं? कहाँ काम कर रहे हैं आप?
चलिए ठीक है, ठीक है, ठीक है,
देखिए, ये ये जो पार्टी है भाजपा, जिस तरह से आज मुद्दे भटका रही है,
आपका अर्थव्यवस्था गायब हो चुका है। जिस धन को रखा जाता है आपातकाल के लिए, उस धन को उठा करके आप खर्चा कर रहे हैं।
एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, अब मुझे ठीक है विष्णुदयाल जी,
जिस
आप गांव से
ठीक है विष्णुदयाल जी,
तरह से ये मुद्दे भटका रही है,
बात कर रहे हैं, आपको तो चुल्लू भर
ठीक है,
विचार।
धारा की लड़ाई
में डूब के मर जाना चाहिए।
कुल मिला के एक मिनट, अखलाक साहब आपको बुलवा चुका हूं, जब मैं कहूंगा तब बोलेंगे, आप कृपा करें।
को लेकर कभी ये क्वेश्चन पूछना चाहता हूं सर सर।
नहीं, एक, एक मिनट, क्वेश्चन पूछने का हक मेरा है, मैं पूछ लेता हूं। जो मैं आपसे पूछ रहा हूं मैं उनसे पूछूंगा। अब आपको एंकरिंग करनी तो बताइए, मैं वहां बैठ जाता हूं, आप आ जाइए।
नहीं नहीं, मुझे एंकरिंग नहीं करनी, बिल्कुल नहीं।
नहीं, मैं आ जाऊं वहां पर, मैं आ जाऊं वहां पर, नहीं मैं आ जाऊं वहां पर,
मुझे आप प्रवक्ता नहीं, प्रवक्ता बीजेपी के
हाँ वो
मैं आ जाऊं वहां पर, मैं आ जाऊं वहां पर, आ जाऊं, आएंगे आप इधर आएंगे?
जो बैठे उनसे। बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं नहीं नहीं, मैं उधर नहीं आऊंगा, मैं उनसे क्वेश्चन पूछना चाहता हूं साहब।
नहीं बताइए, आप आएंगे इधर? क्योंकि देखिए अब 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 आपने व्यवस्था फैला दी है, अब आपने व्यवस्था फैला दी है, और मैं लगातार आपसे इंतजार कर रहा हूं, लगातार आपसे जुस्तजू
उन्होंने हर हर क्वेश्चन का जवाब गोल मोल हटा दिया।
हे प्रभु
कर रहा हूं, लेकिन
जी,
आनंद दाता।
ऐसे मत करिए प्लीज, क्योंकि मुझे फिर देखना।
जवाब तो देना पड़ेगा ना Rajkishor भाई, आप बताइए, उनको देना पड़ेगा एक भी जी नहीं, जवाब तो उनको देना पड़ेगा।
जी जवाब आप मत दीजिए, बाकी सब देते रहेंगे, ठीक है। ये मैं तय करूंगा, ये मैं तय करूंगा, ये मैं तय करूंगा जी, नहीं मैं तय करूंगा, मैं सवाल पूछ रहा हूं।
मेरा मेरा हक है सवाल पूछना, मैं पूछूंगा उनसे,
नहीं आप सवाल पूछिए तो बिल्कुल जाइए, आप चले जाइए उत्तर प्रदेश, वहां राजधानी में चले जाइए, डॉक्टर चंद्रमोहन मिल जाएंगे, चल जाएंगे, वो जाएंगे।
वहां भी जाऊंगा और यहां से भी पूछूंगा साहब।
और डॉक्टर चंद्रमोहन जी, कुल मिला के जो एक आपके साथ एक जो चीजें पीछे चलती चली आ रही थी, जो शुरुआत में भी मैंने कही थी, चर्चा तो हम कांग्रेस की कर रहे थे, लेकिन देखिए कांग्रेस पे चर्चा में जब कांग्रेस प्रवक्ता कोई दिलचस्पी नहीं है तो मैं जरा आपकी पार्टी पे ही आ जाता हूं, क्योंकि मुझे लग रहा है कि चर्चा हर तरफ से आपकी होनी है, तो जब अखलाक साहब की नहीं है तो मैं क्या करूं उस पर। मैं आपसे साफ साफ पूछना चाहता हूं कि जब पिछला अनुभव 2014 से 2019 का ये रहा है कि आप लगातार उपचुनाव हारते चले गए, ऐसा माना गया कि लोगों की नाराजगी है, कुछ आपके वोटरों का रिलेक्टेंस है। अब ये इतनी सीटों पे एक साथ इतने ज्यादा चुनाव पहले नहीं हुए, पहली बार हो रहे हैं। आप कह रहे हैं कि योगी आदित्यनाथ घूम रहे हैं, सब जगह जा रहे हैं, लेकिन क्या इन चुनावों के नतीजों को एक तरीके से ये माना जाए कि जो केंद्र और प्रदेश सरकार को जो बहुमत मिला है उसका एक तरीके से इसमें आकलन होने वाला है?
नहीं, देखिए दो बातें हैं, बहुत महत्वपूर्ण बात है।
जी।
एक तो मैं कहूँगा, मैं पूरे मेरे स्वीकार करूँगा, हमने हमेशा विनम्रतापूर्वक स्वीकार किया है कि 2002 से लेकर 2012 तक चुनाव हुए उत्तर प्रदेश में, विधानसभा के, लोकसभा के, हम उसमें पराजित हुए। लेकिन उस पराजय के बावजूद भी हमारे नेतृत्व ने, हमारे कार्यकर्ताओं ने चरेवेती चरेवेती के सिद्धांत को मानते हुए लगातार काम करने का काम किया, आवाज बनने का काम किया, अपने मुद्दों पर अड़िग अड़िग रहने का काम हमने किया Rajkishor जी। अब अब जो बात है जो आपने कही कि इसको देखिए, इसको जनता के जनादेश के साथ में हम हर चुनाव का सम्मान करते हैं।
जी।
मैं जोर दे के कहूंगा कि आज आदरणीय अमित शाह जी के नेतृत्व में भाजपा, आदरणीय जेपी नड्डा जी के नेतृत्व में भाजपा, आदरणीय स्वतंत्र देव जी के नेतृत्व में भाजपा, वो नए मिथक गढ़ने का काम कर रही है। हम जो एक हमारे उत्तर प्रदेश के संदर्भ में जो बात है उपचुनाव को लेकर, उपचुनाव और आम चुनाव के बीच का जो फर्क है, ये हमारे लिए एक चुनौती है। हम इस चुनौती को उसी प्रकार से स्वीकार कर रहे हैं जैसे हमने सपा, बसपा और कांग्रेस के गठबंधन को स्वीकार किया और उनको जवाब दिया। ये लोग उसी में उलझे हुए थे कि हमारा तीनों का गठबंधन है, क्योंकि प्रियंका वाड्रा कह रही थी कि आप, आप बीजेपी को हराना है, कांग्रेस को भी हरा दीजिए, लेकिन बीजेपी को जरूर हराइए।
ये ये आपका दिल भी जानता है भाई साहब, ये आपका दिल भी जानता है कि ये जीत कैसे हुई।
ये प्रियंका वाड्रा जब बोल रही थी, बार बार बोल रही थी प्रियंका वाड्रा, और उसके बाद अरे भाई आप देखो इनकी इनकी परेशानी देख लीजिए, इनकी परेशानी देख लीजिए।
अरे इनको चुप कराइए भाई, डिबेट डिस्टर्ब मत करिए प्लीज़।
उसके बावजूद भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में, भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व ने उस चुनौती को स्वीकार किया। राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने आह्वान किया Rajkishor जी कि हमको 50 प्रतिशत प्लस वोट लेके आना है, हम उनको लेकर आए और हमने उत्तर प्रदेश में एक नई इबादत लिखने का काम किया।
जी।
परिणाम सबके सामने है। अब देखो रामपुर में कांग्रेस लड़ रही है आजम खां के खिलाफ,
हाँ जबरदस्ती।
हम्म।
प्रियंका वाड्रा जाएंगे क्या वहां पर आजम खां के खिलाफ लड़ने के लिए? अगर जाने का साहस हो तो उत्तर प्रदेश में कांग्रेस किसी हैसियत में खड़ी होगी, नहीं तो कभी नहीं खड़ी होगी। क्या है कि राजनीति करेंगे ये ये सनसनीखेज बनने की जो राजनीति है, सबने देख लिया कि वहां पत्रकार के साथ में क्या होता है।
चलिए
ABP Ganga का पत्रकार था, जब 370 सुनते ही इनको ऐसी मिर्च लगती है, राष्ट्रभक्ति की बात आते ऐसे परेशान हो जाते हैं कि ये तो जैसे नेहरू जी का नाम ले दिया, परेशान हो जाते हैं। ABP Ganga का, एबीपी का ही रिपोर्टर थे वो, जिनके साथ बदतमीजी की,
चलिए ठीक है,
अरे कुछ
तीन
किनको लेके साथ में चलते हैं,
हमको भी पूछ लीजिए कि इनका
Rajkishor जी
किन
भाषण हम
मुझे मौका दीजिए
मुद्दों की बात करते हैं।
सुनवाइएगा।
प्लीज़ बोलने।
दूंगा, मैं आऊंगा आपके पास, बिल्कुल आऊंगा।
इनके पास ना कोई मुद्दा है, ना कोई नेता है, ना कोई नीयत है।
ठीक है,
आज हम हम लड़ रहे हैं, आज हमारे प्रदेश अध्यक्ष उनका एक्सीडेंट हो जाता है, लेकिन एक्सीडेंट होने के बाद में भी हमारे प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव जी हर विधानसभा क्षेत्र में जा रहे हैं।
हाँ
ठीक है डॉक्टर साहब।
कल प्रतापगढ़ थे, परसों रामपुर थे।
जी डॉक्टर साहब।
हम उस रा, मैं रामपुर का प्रभारी हूं, आपको पता है।
बहुत अच्छा, जाइए तो क्या करें हम।
हम रामपुर में जाकर सेक्टर सेक्टरों की बैठक कर रहे हैं। हम अवैध सीटों को भेदने का काम कर रहे हैं।
जी जी
हम जलालपुर जलालपुर को, रामपुर को जीतने के जज्बे के साथ में हम चुनाव में जा रहे हैं। हम कोई ऐसा नहीं है, हमारी आस्था लोकतंत्र में है।
ठीक है डॉक्टर साहब जी,
ये टेप जो टेप बजा टेप ये बजाते हैं, ये हो गया वो हो गया।
ठीक है,
अरे
लोकतंत्र में होती तो
ठीक है,
जनता के बीच में जाओ, जनता भारत
आजम खां को टारगेट बनाते।
ठीक है।
माता की जय का
मैं
आपकी
जयघोष कर रही है।
मैं जरा
तीन सौ
आपकी
चलिए, मैं
तीन सौ
आपकी जो
मुश्ताक काजमी साहब,
तीन सौ
आस्था है,
डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब, मैं मुश्ताक काजमी साहब
सत्रह हम टारगेट बना रहे हैं। हम हरे हम हम हर
Rajkishor भाई मुझे मौका दीजिए
जी, डॉक्टर साहब,
आताताई को टारगेट
प्लीज़।
डॉक्टर साहब,
बना रहे हैं। हमने अमेठी को टारगेट बनाया, हमने कन्नौज को टारगेट
ठीक है,
अब
बनाया।
ठीक है डॉक्टर साहब, देखिए वो
इनको चुप कराइए जरा,
हम टारगेट बनाते हैं,
ठीक है, ठीक है, ठीक है मुश्ताक काजमी जी, कुल मिला के जी हाँ जी जी ठीक है, चुनाव में पूरे देश
टारगेट बना रहे हैं ये ये तो पूरे देश ही को टारगेट बना रहे हैं जी। अब ये जो डॉक्टर साहब बोल रहे थे, हम लोग चुपचाप
हम बनाते हैं
जी जी
सुन रहे थे,
टारगेट, हम बनाएंगे टारगेट।
बताइए, बताइए काजमी साहब बताइए
ये तो पूरे देश को ही टारगेट बना चुके हैं। पूरा पूरा अब दो मिनट सुनने दिए, कहते सुकून से सुन लें। टारगेट तो इन्होंने पूरा रिजर्व बैंक बना दिया, पूरे देश के गरीबों को टारगेट बना दिया।
जी।
रामपुर में चुनाव जीतेंगे, राम आजम खान को जेल भेज करके जितने वोटों से आजम खान पहले जीते थे उसके
हम्म
अस्सी मुकदमे लगा दिए उनके ऊपर।
दूने वोटों से आजम खान का आदमी जो भी उम्मीदवार समाजवादी पार्टी का वो जीतेगा।
हम्म जी।
ये गलतफहमी में हो रहे हैं। उत्तर प्रदेश में इनका खाता नहीं खुलने जा रहा है।
आजम खां का आदमी, आजम खां का आदमी।
हम्म
जो दो मरतबा इन लोगों ने चाल कर दिया, वो चाल अब सबको समझ में आ गई है।
ठीक है मुश्ताक साहब
समाजवादी पार्टी का एक एक कार्यकर्ता जान दे देगा, लेकिन इनके बेईमानी नहीं चलने देगा।
जी जी
इनके धल बल को का जवाब हम देंगे।
कल मुलायम, कल इसीलिए मुलायम सिंह जी को प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ी ना,
कांग्रेस का जहां तक सवाल बार बार हो रहा है, कांग्रेस में
ठीक है मुश्ताक जी,
इसीलिए इसीलिए मुलायम सिंह जी को अखिलेश यादव प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की स्थिति में नहीं है अब।
मजबूरी है कि कांग्रेस का कार्यकर्ता है तो समा है तो कांग्रेस में, लेकिन वोट
ठीक है, एक
अब मुलायम सिंह जी
डालता है
एक करके, एक एक करके,
प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे।
बीजेपी में,
एक एक करके
आप
इसलिए गड़बड़ है।
अखिलेश ने नकाब ओढ़ लिया, मुलायम सिंह जी आगे रहेंगे।
आप अपने घर को देखिए मसला यह है 370 की अभी ये बात कर रहे थे, मैं जवाब दे दूं बहुत धैर्य के साथ।
ठीक है ठीक है ठीक है, एक सेकंड, ठीक सेकंड सिक्स एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड
अगर आज
कौन लोग हैं
ये आजम खान आजम खान आजम खान की चर्चा आ गई तो आजम खान पे मुश्ताक साहब कुछ भी हो, आपका भले ही इस बार अलायंस ना हुआ हो, विधानसभा चुनाव में आपका अलायंस हुआ था समाजवादी पार्टी और कांग्रेस का, लेकिन कम से कम आजम खान के मुद्दे पर यहाँ पर अखलाक साहब भी आपके साथ नजर आ रहे हैं।
कश्मीर भारत का
आपको लगता है कि आजम खान को निर्दोष फंसाया जा रहा है?
किसी यूनिवर्सिटी को बंद करना, शिक्षा को खत्म करना, कलम हाथ से छीन लेना, ये कहाँ का इंसाफ है? अगर उन पे मुकदमे तो मुकदमे चलाए जाए।
शिक्षा को
मैं उस बात की निंदा
चलिए
शिक्षा को
करता हूं कि
ठीक है ठीक है,
ज़मीन कब्जेदार को खत्म करना, खत्म करेंगे।
आप कलम पढ़ाना ही नहीं चाहते। आज 370 की बात
चलिए ठीक है ठीक है
भू माफियाओं के
करते हैं, आप बताइए
ठीक है ठीक है ठीक है, चलिए
खिलाफ कार्रवाई की है, करेंगे।
370 है, उससे पहले घर
भैंस चोर पर,
चलिए
वापसी थी,
ये रामपुर
चलिए,
पशु चोरों पर
उससे पहले लव जिहाद था।
जीते गए
हेमंत जी हेमंत जी
कार्रवाई की है,
सपा
आपकी विचार
करेंगे।
करके।
हेमंत जी हेमंत जी हेमंत जी हेमंत जी,
सत्ता की लड़ाई नहीं है, आपकी जो विचारधारा है वो आरएसएस और संघ की विचारधारा है, जो
पहले इनके
इस पे जो है
देश में
अरे
भोंपू बंद
नफरत और
हम गौरव की बातचीत
करवाइए।
ठीक है ठीक है
जातिवाद उन्माद के
करते हैं।
ठीक है ठीक
कारण
जी बताएं।
है ठीक है ठीक है हेमंत जी, कुल मिला के मुद्दा कहता है, एक सेकंड अखलाक साहब, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड,
लोगों में बंटवारा करते हैं। ये सारे मुद्दे आपने इसलिए पैदा किए हैं ताकि असल मुद्दे से हट सके।
अरे वो ठीक नहीं हो, चुप नहीं होंगे।
आपने ही तीन सौ सत्तर की बात की थी। क्या भारत अगर आज कश्मीर भारत का अभिन्न अंग है, एक सेकंड का मौका दीजिए, मुझे मौका
ठीक है, एक सेकंड एक सेकंड एक आ, एक सेकंड, अखलाक साहब की आवाज
क्या कर रहे हैं ये लोग?
दीजिए, तो उसके पंडित जवाहरलाल नेहरू उसकी वजह है, पंडित जवाहरलाल नेहरू उसकी वजह है, ये
बंद की जाए, अखलाक साहब की आवाज बंद की जाए। अब छोड़े, बंद कर दीजिए स्टूडियो, आवाज बंद करिए, बंद करिए। हेमंत जी
इनकी आवाज बंद कराइए।
समझ लीजिए।
बक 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 कर रहा है।
हेमंत जी हेमंत जी हेमंत जी, मुझे आपसे
आप सुनिए बात से
जी भाई साहब बताएं
आखिर में आपसे पूछना ही है कि कांग्रेस अपने पे चर्चा
तमीज से आने न लेकर
बताएं।
नहीं करना चाहती है, बसपा और सपा कम से कम चर्चा तो कर रहे हैं।
जवाब।
मैं आखिरी में आपसे कमेंट चाहता हूं कि इस पूरी चर्चा का लब्बो-लुबाब जो हम कांग्रेस को लेकर कर रहे थे, तो ये पूरी जो चर्चा मुझे लग रहा है कि बहुत व्यर्थ ही निकली, ये मुद्दा ही नहीं चुनना चाहिए था।
नहीं, लेकिन मैं उपसंहार में कुछ चीज़ें आपको मेरे जहन में जो है जो मेरे
नहीं, मुद्दा तो आपने बहुत अच्छा चुना।
जल्दी से।
तजुर्बे से बता देता हूँ कि इलेक्शन का पूरा माहौल तो मायावती जी ने शुरू में ख़राब कर दिया अलायंस तोड़ करके, वरना कांटे की टक्कर होती। नंबर एक चीज़।
जी,
नंबर दो चीज़ आप देखिएगा, दो बड़ी महत्वपूर्ण बातें हैं, क्योंकि 2014 के पार्लियामेंट्री इलेक्शन की बड़ी जीत के बाद भाजपा बुरी तरीके से हारी, जबकि योगी आदित्यनाथ स्टार प्रचारक थे बाई इलेक्शन भारी असेंबली में, और उसके बाद आपने देखा गोरखपुर, फूलपुर, कैराना ये भी हारे। लेकिन एक बात यहाँ ध्यान देनी पड़ेगी कि बहुजन समाज पार्टी कभी बाई इलेक्शन नहीं लड़ती रही है पिछले डेढ़ दशक से।
वो भी लड़ रही है।
इस बार बहुजन समाज पार्टी बाई इलेक्शन में है, इस बात को मस्तिष्क में रखना पड़ेगा।
जी
यस, अलायंस में नहीं है और लड़ रही है।
ये सब रखिए,
जी,
और एक बड़ी बात यूपी की पॉलिटिक्स की जो मेरे समझ में इस वक्त सबसे बड़ी बात है,
आपके दबाव में काम चल रहा है।
चलिए, मैं हेमंत जी माफ़ी चाहता हूँ, मुझे अब यहाँ पर रोकना पड़ेगा क्योंकि आज थोड़ा सा चर्चा मुझे लगता है कि अब तक जितनी मैंने बहस की है शायद ये मुझे ईमानदारी स्वीकार करना पड़ेगा, इससे ज़्यादा डिटेल बहस कभी नहीं हुई, क्योंकि शायद जिस मुद्दे पर हम चर्चा करना चाहते थे।
अरे एक मिनट साथ नहीं कौन है? मैं मुझे खुद बड़ी शर्म आ रही है, जब जाहिल लोग होंगे तो यही होगा।
और आप सब आप सभी अतिथियों का बहुत बहुत धन्यवाद। और आखिर में मैं कह सकता हूं कि इस चर्चा से एक बात जो निकल कर आई है वो ये है कि सियासत में जीत और हार का पैमाना ही पार्टियों के लिए मायने रखता है। फिर जीत मजहबी आधार पर मिले या जाति के आधार पर, दलों को इससे फर्क नहीं पड़ता।
सियासत की दिशा तय करते हैं नतीजे, और इन नतीजों को अपने पक्ष में करने की गणित सीधी नहीं होती। 2022 की तैयारियों में जुटी पार्टियों के लिए उपचुनाव इसी गणित का सेमीफाइनल माना जाए तो गलत नहीं होगा। इसमें जहां कांग्रेस के लिए प्रियंका फैक्टर की परीक्षा नए सिरे से है, तो भाजपा के लिए उस इतिहास से बचने का एक मौका है जिसमें उपचुनाव के नतीजे उसके खिलाफ जाते रहे। जहां तक बात सपा और बसपा की है, तो दोनों लोकसभा चुनाव में एक साथ होने के बाद सामने सामने हैं। ऐसे में अपनी ताकत का अंदाजा दोनों को लग जाएगा। तो आज राजनीति में बस इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे सियासत की नई इबारत लेकर राजनीति में। तब तक आप देखते रहिए ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।